हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा exercise 13.2 का क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं क्या है। स्टेटमेंट रीड करेंगे एक बार। A vessel is in the form of an inverted cone. एक वेसल है हमारे पास इन्वर्टेड कोन की शेप में, जो कि मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर ली है। Its height is 8 centimetre and the radius of its top which is open is 5 centimetre. Means जो हाइट गिवन है हमें कोन की वो कितनी गिवन है, 8 सेंटीमीटर गिवन है, और जो रेडियस गिवन है ये, ये कितना गिवन है हमें, 5 सेंटीमीटर गिवन है। ठीक है, उसके बाद क्या है, it is filled with water up to the brim, मतलब ये पूरा का पूरा यहाँ तक ऊपर टॉप तक क्या है, पानी से भरा हुआ है कंप्लीट कोन। ठीक है, उसके बाद क्या है, when lead shot each of which a sphere of radius 0.5 centimetre are dropped into the vessel, 1/4 of the water flows out. Find the number of lead shots drop into the vessel. ध्यान से समझे इसको क्या कहा है उसने कि हमारे पास एक कोन है 8 सेंटीमीटर हाइट का, 5 सेंटीमीटर उसका रेडियस है, उसके अंदर क्या है बेटा, पानी भरा हुआ है। अब उसके अंदर उसने क्या किया, लेड शॉट्स मतलब एक गोल गोल स्फेरिकल टाइप के उसने पत्थर के टुकड़े डालने स्टार्ट कर दिए इसके अंदर। तो पत्थर के टुकड़े डालने से क्या हुआ, जितना भी इसके अंदर पानी था ना उसका 1/4 पानी क्या आ गया हमारा, बाहर निकल गया। तो हमने क्या फाइंड आउट करना है कि जितने कितने नंबर ऑफ हमने इसके अंदर पत्थर के टुकड़े डाले हैं। ठीक है, I hope ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी क्या क्वेश्चन में पूछा गया है। अब मान लिया एक लेड शॉट रो कर लेते हैं, हम मान लिया हमारा जो पत्थर का टुकड़ा है लेड शॉट वो कैसा है, इस तरीके का, और इसका रेडियस जो गिवन है वो कितना गिवन है बेटा, 0.5 सेंटीमीटर। ठीक है, एक बार दोबारा थोड़ा सा रिमाइंड कराता हूँ। ये पानी से फुल है, ये पत्थर के टुकड़े हमने इसके अंदर डालने हैं। ये बताना है कि कितने पत्थर के टुकड़े हम इसके अंदर डालें कि जितना भी इसके अंदर पानी है ना उसका 1/4, 1/4 बाहर आ जाए। मान लिया इसके अंदर क्या है बेटा, 12 लीटर पानी है, तो हमें कितने पत्थर के टुकड़े डालें कि इसका 3 लीटर पानी बाहर निकल जाए। I hope ये चीज़ आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी क्वेश्चन में। अब बेटा देखते हैं इस क्वेश्चन के अंदर जो चीज़ गिवन है ना, सबसे पहले वो लिख लेते हैं। हाइट गिवन है हमें, height of conical vessel, conical vessel इसको मान लेते हैं एच is equal to क्या बेटा, 8 सेंटीमीटर। ठीक है, उसके बाद रेडियस देखते हैं, रेडियस ऑफ कोनिकल वेसल इसको मान लेते हैं बेटा R one. R one is equal to क्या है हमारा, 5 सेंटीमीटर। आर वन क्यों मानना, क्योंकि हमारे पास दूसरा रेडियस भी गिवन है, उसको हम are to assume कर लेंगे, कैलकुलेशन में हमें इजी रहे। नेक्स्ट है radius of lead shot, उसको मान लेते हैं आर टू, वो कितना गिवन है बेटा, zero point five centimetre. I hope ये चीज़ आपको क्लियर है, जो चीज़ गिवन थी हमने वो क्या कर ली यहाँ पे राइट डाउन कर ली। अब बेटा हम एज्यूम कर लेते हैं कि हमने N number of lead shots, पत्थर के टुकड़े इसके अंदर डाले हैं, तो ये लिख लेंगे हम let N number of lead shots dropped in vessel, ठीक है। एन नंबर ऑफ जो पत्थर के टुकड़े हैं हमारे लेड शॉट्स हैं, वो हमने क्या किया है, इसे कोन के अंदर डाले हैं। अब बेटा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन देखेंगे, अब एक लेड शॉट का वॉल्यूम क्या होगा, स्फेरिकल है तो क्या लिखेंगे हम, volume of one lead shot, मतलब एक जो हमारा पत्थर का टुकड़ा है कितना वॉल्यूम पानी का बाहर निकालेगा, four by three pi R R two का क्यूब, ठीक है। Volume of N lead shots, N number of टुकड़े हैं तो एन से मल्टीप्लाई कर लेंगे, N into four by three pi R two का क्यूब। I hope ये चीज़ क्लियर है आपको। अब बेटा उसने क्या कहा है कि जितने भी ये नंबर ऑफ टुकड़े डाले हैं ना हमें हमारे, वो क्या करते हैं, जितना भी इसके अंदर पानी है, पानी कितना होगा इसका क्यूब का, इसका कोन का हमारा क्या होगा, वॉल्यूम के इक्वल। तो उस वॉल्यूम का वन फोर्थ, उस वॉल्यूम का वन फोर्थ किसके इक्वल होगा, इन नंबर ऑफ स्टोन्स के या लेड शॉट्स के। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, एक बार ध्यान से देखेंगे, volume of water flow out, volume of water flow out मतलब जितना पानी बाहर निकला वो किसके इक्वल होगा बेटा, वॉल्यूम ऑफ एन लेड। ध्यान से समझें कि बेटा जितने नंबर ऑफ टुकड़े हम उसके अंदर डालेंगे उतना ही पानी क्या होगा हमारा उस कोन के बाहर निकल जाएगा। अब बेटा यहाँ पे देखते हैं उसने क्या कहा है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन one fourth of the volume निकला है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, volume of water flow out कितना है हमारा, वन फोर्थ ऑफ, शेप कैसी है हमारी कोन, कोन का वॉल्यूम क्या होता है one by three pi R square H, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे one by three pi R one square H is equal to volume of N leads कितना है हमारा, ये वैल्यू पुट कर देंगे N into four by three pi R two का क्यूब, ठीक है। पाई से बेटा पाई कैंसिल आउट हो गया हमारा, क्लियर है। थ्री बेस में है, इधर भी थ्री है, थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो गया। हमें चाहिए किसकी वैल्यू, एन की वैल्यू। एन की वैल्यू को इस तरफ रखेंगे, बाकी वैल्यूज को इस तरफ ले आएंगे, तो किसके इक्वल हो जाएगा वन बाई फोर इंटू में आर वन क्या है हमारा फाइव, फाइव का स्क्वायर क्या हो जाएगा बेटा ट्वेंटी फाइव, इंटू हाइट कितनी है हमारी एट, तो एट, are to का क्यूब क्या आ जाएगा नीचे, तो अपॉन में क्या आ जाएगा बेटा ये फोर भी आ जाएगा, और are to का क्यूब, are to कितना है zero point five, zero point five का cube is equal to क्या रह जाएगा हमारा एन। आई होप ये चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ गई है बेटा। यहाँ पे देखते हैं फोर टू जा एट, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो एन की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, एन इज इक्वल टू आ गया बेटा, ऊपर क्या रह गया हमारा ट्वेंटी फाइव अपॉन में यहाँ पे क्या है हमारा टू मल्टीप्लाई पॉइंट फाइव का क्यूब करते हैं तो बेटा क्या आ जाएगा जीरो पॉइंट वन टू फाइव। इसको सोल्व करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आ गया ट्वेंटी फाइव बाई टू की मल्टीप्लाई हम जीरो पॉइंट वन टू फाइव से करते हैं तो क्या आ जाएगा बेटा जीरो पॉइंट टू फिफ्टी, और पॉइंट हटाएंगे तो पॉइंट के बाद थ्री डिजिट्स हैं तो ऊपर कितनी जीरो आ जाएंगी थ्री, टू फिफ्टी से इसको डिवाइड करते हैं तो हमारे पास एन की वैल्यू आ जाएगी हंड्रेड। आई होप ये चीज़ आपको अच्छे से क्लियर हो गई है कि अगर हम एन जो है मतलब hundred number of lead source अगर इसके अंदर डालेंगे तो हमारे कोन का वन फोर्थ पानी क्या आ जाएगा, बाहर निकल जाएगा। आई होप ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। कहीं पे इसमें कहीं पे कोई डाउट फील करते हो तो आप मुझे कमेंट करें, मैं जल्द से जल्द उसका सॉल्यूशन दूंगा। अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा अपना क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स की स्टेटमेंट रीड करेंगे बेटा क्या है। A solid iron pole consist of a cylinder of height 220 centimetre. एक पोल है हमारा लोहे का जिसकी हाइट कितनी है 220 सेंटीमीटर है and base diameter is 24 centimetre. जो मैंने रेड कलर से मार्क किया बेटा ये हमारा पोल है, इसकी हाइट जो गिवन है वो कितनी गिवन है 220 सेंटीमीटर, ठीक है। और इसका डायमीटर जो गिवन है वो कितना गिवन है 24 सेंटीमीटर, ठीक है। इस तरीके से आप अपना फिगर ड्रॉ कर लेंगे। नेक्स्ट क्या कहा है उसने, which is surmounted by another cylinder of height 60 centimetre and radius 8 centimetre. इसके ऊपर एक और सिलेंडर है हमारा जो मैंने यहाँ पे ग्रीन कलर से मार्क किया है। इसकी क्या बताई है उसने, हाइट जो है वो कितनी है बेटा 60 सेंटीमीटर, मीन्स हाइट ऑफ हमारा जो स्मॉल सिलेंडर है इसकी है हमारी 60 सेंटीमीटर तो हाइट है, और इसका जो रेडियस गिवन है, नीचे डायमीटर गिवन था, इसका रेडियस गिवन है ये हमें गिवन है 8 सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, find the mass of the pole. जो भी हमारा कंप्लीट पोल फॉर्म हुआ है उसका हमें क्या करना है बेटा, मास फाइंड आउट करना है। Given that 1 centimetre cube of iron has approximately 8 gram mass, मतलब एक सेंटीमीटर क्यूब अगर हमारा वॉल्यूम है ना इसका लोहे का, तो उसके अंदर 8 ग्राम मास है। कितना मास है बेटा, 8 ग्राम मास। सेंटीमीटर क्यूब में गिवन है तो हमें क्या करना है, दोनों सिलेंडर्स का वॉल्यूम फाइंड आउट कर लेंगे और टोटल वॉल्यूम को 8 से मल्टीप्लाई कर देंगे, क्योंकि एक सेंटीमीटर क्यूब के अंदर हमारा कितना मास है 8 ग्राम।
तो टोटल वॉल्यूम मान लिया हमारा 100 ग्राम आ गया, तो 100 ग्राम के अंदर मास कितना हो जाएगा, 100 मल्टीप्लाई 8 मतलब 800। आई होप ये चीज़ आपको अच्छे से क्लियर है। इस क्वेश्चन को करना कैसे है वो देख लेते हैं। सबसे पहले फर्स्ट स्टेप क्या है बेटा, जो चीज़ भी गिवन है हमें वो क्या करेंगे हम राइट डाउन कर लेते हैं। यहाँ पे बेटा एक लार्जर सिलेंडर मान लेते हैं, एक हम स्मॉलर सिलेंडर, उससे हमें डिफ्रेंशिएट करने में आसानी रहेगी। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम सबसे पहले, height of larger cylinder, height of larger cylinder उसको मान लेते हैं बेटा एच वन, वो कितनी है टू ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है। अब इसी का रेडियस लिख लेते हैं, रेडियस ऑफ लार्जर सिलेंडर इसको मान लेते हैं आर वन, डायमीटर 24 है तो डायमीटर का हाफ क्या होता है रेडियस, 24 बाई टू करेंगे तो कितना आ गया बेटा 12 सेंटीमीटर। आई होप ये चीज़ आपको अच्छे से क्लियर है। नेक्स्ट बात करते हैं हम स्मॉल सिलेंडर की। यहाँ पे क्या लिखेंगे, height of small cylinder, small cylinder वो किसके इक्वल होगी, एच टू मान लेते हैं, और कितनी गिवन है बेटा 60 सेंटीमीटर। और रेडियस जो गिवन है हमें, इसका तो हमें डायमीटर नहीं, रेडियस गिवन है already, radius of small cylinder क्या हो जाएगा R two equal to eight centimetre. ये चीज़ें हमें गिवन है बेटा, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है, टोटल वॉल्यूम निकालना है अपना। तो यहाँ पे क्या निकाल लेंगे, total volume of the pole, क्या फाइंड आउट करेंगे, टोटल वॉल्यूम ऑफ पोल किसके इक्वल होगा, volume of larger cylinder, larger cylinder plus में क्या करेंगे, volume of small cylinder. I hope ये चीज़ क्लियर है। दोनों का वॉल्यूम क्या कर देंगे हम, ऐड कर देंगे, तो हमारे पास total volume of the pole आ जाएगा जो हमारा आयरन पोल था, ठीक है। अब वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, पाई आर स्क्वायर एच। तो यहाँ पे क्या करेंगे, टोटल वॉल्यूम निकालने के लिए लार्जर सिलेंडर में क्या लिखेंगे, पाई, इसका रेडियस, लार्जर सिलेंडर का रेडियस आर वन मानना था, हाइट एच वन माननी थी, तो क्या लिखेंगे pi R one square H one plus volume of smaller cylinder में pi R two square H two. I hope ये चीज़ क्लियर है। यहाँ पे वैल्यू पुट कर लेते हैं, दोनों में से पाई कॉमन आ गया, अंदर क्या बच गया R one square H. R one क्या है हमारा, कैपिटल सिलेंडर जो हमारा है बारह है, ट्वेल्व है, ट्वेल्व का स्क्वायर मल्टीप्लाई हाइट कितनी है टू ट्वेंटी प्लस आर टू कितना है बेटा हमारा एट, एट का स्क्वायर मल्टीप्लाई हाइट कितनी है सिक्सटी। आई होप कैलकुलेशन में आपको यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। पाई की वैल्यू क्या पुट कर लेते हैं हम अपनी थ्री पॉइंट वन फोर इंटू में ट्वेल्व का स्क्वायर क्या हो जाएगा one forty four multiply two twenty प्लस में एट का स्क्वायर क्या हो जाएगा, सिक्सटी फोर मल्टीप्लाई सिक्सटी। इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, three point one four, one forty four की और टू ट्वेंटी की अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो बेटा थ्री वन सिक्स एट जीरो आती है, प्लस में सिक्सटी फोर की और जीरो की, सो सिक्सटी फोर की और सिक्सटी की करते हैं तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी थ्री एट फोर जीरो। ठीक है, इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, वैल्यू क्या आ जाएगी थ्री पॉइंट वन फोर मल्टीप्लाई, इनको ऐड करते हैं तो थ्री फाइव फाइव टू जीरो, और जो कैलकुलेशन आएगी वो क्या आ जाएगी हमारे पास triple one five three two point eight centimetre cube. ठीक है, ये आ गया हमारे पास total volume of the iron pole. अब बेटा मैंने ये बताया था कि एक सेंटीमीटर क्यूब में एट ग्राम मास है, तो इतने में क्या होगा, इसकी मल्टीप्लाई किससे कर देंगे, एट से कर देंगे। तो कैसे लिखेंगे यहाँ पे, mass of one centimetre cube iron कितना है, एट ग्राम। तो मास ऑफ कितने का, triple one five three two point eight centimetre cube में क्या होगा, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, triple one five three two point eight multiply किससे कर देंगे, एट से। अब एट से इसकी मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास वैल्यू जो आ जाएगी वो क्या आ जाएगी बेटा, eight nine two two six two point four gram, ये आ गया हमारे पास। अब इसको अगर किलोग्राम में बदलना हो, चेंज करना हो तो इसको थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे। थाउजेंड से डिवाइड करने के बाद क्या हो जाएगा हमारा जो पॉइंट है वो थ्री डिजिट्स आगे आ जाएगा, वन टू थ्री, मतलब क्या आ जाएगा eight ninety two point two six kilogram. ठीक है, तो हमारे पास जो टोटल मास आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, eight ninety two point two six kilogram. आप ग्राम में निकालना चाहें तो ग्राम में भी छोड़ सकते हैं इसको आंसर, कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि हमने ग्राम में ही निकालना था। किलोग्राम में चेंज करना है तो इसको थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे तो eight ninety two point two six kilogram क्या आ जाएगा हमारा टोटल आयरन पोल का वेट आ जाएगा, मास आ जाएगा। आई होप ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। कहीं पे भी बेटा कोई डाउट आता है तो मुझे कमेंट कीजिए, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें क्योंकि मैं इसके चैनल पे आपको इलेवन ट्वेल्थ का भी मैथ कराऊंगा, आगे इन फ्यूचर भी आपको काम आने वाला है। कहीं पे कोई डाउट आता है तो बेझिझक कॉन्टैक्ट करें। Thank you students for watching this video. Thanks.